हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे लौकी की चटपटी मज़ेदार पकौड़ी। सभी को बहुत पसंद आएगी, बच्चे तो बड़े शौक से खाएंगे। बिल्कुल आसान तरीके से बनाएंगे, कम टाइम में। चलिए शुरू करते हैं कैसे बनाना है। मैंने एक लौकी लिया है, लौकी को साफ धो लिया है। अब इसको बीच से काट लेंगे। आधी लौकी को रख देंगे, आधी लौकी की पकौड़ी बनाएंगे। इस तरीके से पीसेस में काट के छील लेंगे लौकी को। लौकी को मैंने छील लिया है, अब कद्दूकस करेंगे। कद्दूकस करने के बाद इस तरीके से हाथ से गार गार के पानी निकाल लेंगे लौकी का। आप चाहे तो सूती कपड़े में भी रख के निचोड़ सकते हैं लौकी का पानी। लौकी का पानी मैंने निकाल लिया है। एक प्याज लिया है, प्याज को छील के प्याज को भी कद्दूकस कर लेंगे। कद्दूकस की हुई प्याज को लौकी में मिलाएंगे। चार हरी मिर्च लिया है मैंने, मिर्च को काट के महीन महीन इसको भी डालेंगे लौकी में। ये मैंने लिया है वन टीस्पून रोस्ट धनिया पाउडर, इससे खुशबू अच्छी आती है। वन फोर काली मिर्च पाउडर, वन फोर भुना ज़ीरा पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून चाट मसाला। बेसन मिलाएंगे जितनी ज़रूरत है उतना। अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
थोड़ा बेसन और मिलाएंगे, हमें थोड़ा गीला लग रहा था। नमक मिलाएंगे स्वाद अनुसार। नमक मिला के बेसन मिला के अच्छे से एक बार फिर से मिक्स कर लेंगे और बेसन लेंगे। गैस पे कढ़ाई चढ़ाएंगे, तेल डालेंगे, तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल गर्म हो जाए उसके बाद पकौड़ी डालेंगे। इस तरीके से मैंने पकौड़ी डाल दिया है। एक साइड फ्राई हो जाए उसके बाद पलट लेंगे। एक साइड फ्राई हो गया है, मैंने पलट लिया है। गोल्डन ब्राउन फ्राई हो गया था, मैंने प्लेट में निकाला। इसी तरीके से और भी फ्राई कर लेंगे, मैंने कर लिया है। ये देखिए बहुत ही टेस्टी चटपटी lauki ki pakodi बनी है, हेल्दी भी है, फ़ायदेमंद भी है। सभी को बहुत पसंद आएगी। बच्चे तो बड़े शौक से खाते हैं, बड़े बूढ़े सभी को बहुत पसंद आएगी। एक बार लौकी की ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको लौकी की टेस्टी चटपटी पकौड़ी की रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, कमेंट्स और चैनल को सब्सक्राइब करेगा। इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, सभी को बहुत पसंद आएगी।